Nux vomica mainly modern lifestyle जो हम जी रहे हैं उससे होने वाली बीमारियों का समाधान है। मॉडर्न लाइफस्टाइल जैसे कि आप हेल्दी खाना नहीं खा रहे हैं, आपका स्लीपिंग साइकिल फिक्स नहीं है, मेंटल स्ट्रेस में भी रहते हैं, आप सिगरेट और अल्कोहल भी ले रहे हैं। इन लाइफस्टाइल से आपको कई डाइजेस्टिव इशू और हेल्थ प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। अब बात करते हैं nux vomica का पेशेंट कैसा होता है, कैसा दिखता है, क्या लक्षण होते हैं उसमें और क्या आपको nux vomica लेनी चाहिए। अगर आप nux vomica है तो आप पतले दुबले होंगे, एक्टिव होंगे, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आपके अंदर होगा और आप लोगों से जलेंगे। मानसिक तौर पर आपकी मेमोरी अच्छी होगी, आप अच्छे से पढ़ सकेंगे, मेंटल वर्क अच्छे से कर सकेंगे। जब आप पर किसी काम को लेकर मानसिक तनाव होगा तो आप अल्कोहल पीना पसंद करते हैं और जब आप पढ़ते रहते हैं तो बीच में सिगरेट पीना पसंद करते हैं। साथ ही आपको मानसिक तनाव के कारण नींद नहीं आती है। डाइजेस्टिव प्रॉब्लम और मेंटल स्ट्रेस के कारण आप झगड़ालू प्रवृत्ति के हो जाते हैं, मतलब थोड़ी सी बात पर आप झगड़ा कर लेंगे। मानसिक लक्षणों की तरफ nux vomica का पेशेंट मानसिक तौर पर बहुत ज़्यादा इरिटेबल होगा। अगर आप उससे बात करेंगे तो उसको आपकी आवाज़ ही पसंद नहीं आएगी। अगर चारों तरफ बहुत ज़्यादा लाइट है वो भी पसंद नहीं आएगी। साथ ही लाइट से, आवाज़ से और स्मेल से बहुत तेज़ सुगंध आ जाती है तो वो भी पसंद नहीं आएगी। तो इन मानसिक लक्षणों के कारण उसके अंदर सुसाइड टेंडेंसी भी रहती है। ऐसा लगेगा कि मैं सुसाइड कर लूँ, लेकिन सुसाइडल फोबिया भी रहता है और मृत्यु का बहुत भय रहता है, लेकिन सुसाइडल टेंडेंसी रहती है। साथ ही उसको हर चीज़ की लत लगी रहेगी, अल्कोहल, टोबैको, सभी तरह के ड्रग्स और जो भी गलत चीज़ें होती हैं वो करने में उसको बहुत मज़ा आता है। बात करते हैं हेड, सर के केस में क्या प्रॉब्लम होगी। आपको हॉस्पिटल पेन हो रहा हो, साथ ही आपका आइस के ऊपर सिर में दर्द मिले, ऐसा लगे कि बस किसी चीज़ से दबाते रहो, प्रेस करने की इच्छा करे, इतना सीवियर पेन हो। साथ ही वर्टिगो के केस में, चक्कर के केस में nux vomica इफेक्टिव मेडिसिन है। अब बात करते हैं आइस में। आइस में फोटोफोबिया मिलता है, मतलब आइस में लाइट सेंसिटिविटी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर आपकी आंखों में रोशनी पड़ती है तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इस प्रॉब्लम में nux vomica इफेक्टिव मेडिसिन। अब बात करते हैं कान की। अगर बहुत तेज़ी से लाउड स्पीकर चल रहा हो, आप पार्टी में गए हो, बहुत तेज़ी से आवाज़ आपके कानों के अंदर जा रही हो, आप घर आते हैं तो कान दर्द करते हैं, तो उस टाइम पे nux vomica इफेक्टिव मेडिसिन है। बात करते हैं नोज, नाक के केस में। अगर ठंडी में आप बाहर जाते हो तो सूखी ठंडी हवा अगर आपके नाक में, आपके शरीर में लगती है, जिसके कारण आपकी नाक में कोरेजा हो जाता है, सर्दी हो जाती है, तो nux vomica एक इफेक्टिव मेडिसिन है। अब चलते हैं मुंह की तरफ। बात करते हैं मुंह के बारे में। मुंह में बार बार छाले आ जाते हैं, पेट खराब रहता है, उसके कारण आपको बार बार छाले हो जाते हैं, मुंह से बदबू आती है। अल्कोहल लेते हैं, बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाते हैं, उसके कारण मुंह से बदबू आती है। इंडाइजेशन के कारण मुँह से बदबू आती है। इंडाइजेशन के कारण आपके पेट में गैस बनती है, साथ ही साथ आपको खांसी भी है और अस्थमा की प्रॉब्लम भी, आपका पेट फूलता। तो इन सब प्रॉब्लम से nux vomica एक इफेक्टिव मेडिसिन है और खांसी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। nux vomica पायरिया के केस में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपके दांतों के नीचे मसूड़ों में सूजन होती है, दांतों या मसूड़ों से खून निकलता है, तो nux vomica बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। गले के केस में गला बहुत ज़्यादा छिल गया हो, बहुत ज़्यादा सूखा और रूखापन महसूस हो रहा हो, आपको थूक लीलने में ऐसा लगे कि बल लगाना पड़ रहा है, तो nux vomica एक इफेक्टिव मेडिसिन है। बात करते हैं पेट के केस में। सुबह सुबह आपको उल्टी ऐसा लगता है खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले, या खाना की सुगंध से आपको उल्टी जैसा लगता है, पेट में खाना खाने के बाद दर्द होता है, पेट फूलता है और पेट में बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी हो जाती है, पेट छुएंगे तो ऐसा लगता है कि ना छुएं और कोई भी इसे छूने की कोशिश करता है तो आप पीछे हट जाते हैं और आप बहुत ही ज़्यादा फैटी खाना खा लिए उससे आपको अपच हो गई है, कब्जियत आपको होती है, सुबह आप फ्रेश होने जाते हो तो बाद में ऐसा लगता है कि एक बार और जाना चाहिए। इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो nux vomica बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। आपकी पेट की मसल कमज़ोर हो गई हो और मसल कमज़ोर होने के कारण हर्निया की प्रॉब्लम हो गई हो, चाहे वो अम्बिलिकल हर्निया हो चाहे इंगुअल हर्निया हो, nux vomica बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। nux vomica पाइल्स के केस में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको कब्जियत होती है, साथ ही साथ आपको रेक्टम में जलन होती है, चुभन होती है और खुजली होती है और साथ में पाइल्स है और पाइल्स के साथ ब्लड भी निकलता है, तो इन केस में nux vomica इफेक्टिव है। मेल्स में होने वाली प्रॉब्लम्स में nux vomica प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम, अगर आप ज़्यादा अल्कोहल पीते हैं, आप ज़्यादा तंबाकू खाते हैं, आपको नींद नहीं आती, इंसोम्निया की प्रॉब्लम है, उसके कारण आपको प्रीमैच्योर इजैकुलेशन है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, तो nux vomica बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। अब बात करते हैं आपकी पेट में दर्द रहता है, आपको घुटनों में दर्द रहता है और उसके साथ आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं जिसके कारण आपको कैल्शियम लेवल कम हो गया, तो nux vomica एक इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको रात में नींद नहीं आती है, खासकर आप सोते हैं तो उसके बाद 3 बजे जग जाते हैं और उसके बाद रात भर जगे रहते हैं और फिर आपको सुबह 8-9 बजे नींद आती है, तो nux vomica एक इफेक्टिव मेडिसिन है। अब बात करते हैं स्किन प्रॉब्लम में। स्किन में बहुत ज़्यादा जलन होती है, स्पेशली आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा जलन होती है, ऐसा लगता है पूरा चेहरा जल रहा है। खासकर फीमेल्स में ये केस मेनोपॉज में होता है। अगर आपको अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम, आप कुछ खा लिए जिसके कारण आपको स्किन में बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है और चकत्ते निकल आए हैं, तो nux vomica इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आप बहुत सारी homeopathic medicine ले चुके हैं और आपको आराम नहीं लग रहा तो एक बार nux vomica लेकर जरूर देखिएगा।